संद पहुलूस कलीसिया के सबसे महान मिशनरियों में से एक जिने गेर यहूदियों के प्रेरित के रूप में जाना जाता है और वे संद पीटर के साथ रूम के संदक्षक संदों में से एक है संद पौलूस का जन्म तीसरी इस्वी के आसपास तार्शस में वर्तमा तुर्की में एक अमीर फरीसी परिवार में हुआ था एक फरीसी होने के कारण अपने पिता की तरह उन्होंने अपने पूरे जीवन में ईशाय दर्म का द्रड़ता से विरोध किया दमासकस के रास्ते में अपने मन परिवर्तन के बाद और सुवयम मसी से मिशन को स्वीकार करने के बाद संद पॉलूस पहले तीन साल के लिए अरब जाते हैं और बाद में सुसमाचार का प्रचार करने के लिए दमासकस लौडते हैं उनेंचास इस्वी में यरुसलेम के चर्च की पहली परिशत में उनकी भागीदारी ने इसाई धर्म को पूरी दुनिया में सभी लोगों के लिए खोलने का मार्ग प्रशस्त किया 69 इस्वी में संद पॉलूस को यरुसले में अशांध्य पैदा करने के लिए कैद कर लिया जाता है साट इस्वी के आसपास संद पॉलुस रोम में आता है और गर में नजरबंद रहता है और अपनी मिशन को जारी रखने के लिए पत्र लिखने और प्रचार करने में समय लेता है चार्च ओफ संद पॉल अल्लरगोला रोम में उस तान पर खड़ा है जहां संद रहते थे और अपने कुछ पत्र लिखे थे 64 इस्वी में रोम के महान आग के लिए खुझ से दोश को बदलने के प्रयास में समराट नीरो इसायों को निश्पादित करना शुरू कर देता है संद पॉलूस भी उत्पीडन के लेक्षियों में से एक बन जाता है और इससे उसे गिरफतार किया जाता है और मामर्टाइन जेल में स्तानांदृत कर दिया जाता है मामर्टाइन जेल पांचवी शदाब्दी इसा पुरू से एक प्राचीन रोमन जेल है जिन्हें रोमिय दुआरा मौत की सजा सुनाई गई थी उन्हें कैद करने के लिए इसका इस्तमाल किया गया था सम्राट नीरों के आदेश पर संद पॉलूस ने अपने गुठने टेक दिये और रोम के देख्षन में पाये जाने वाले एक छेत्र एकुआ साल्विया में उनका सिर काट दिया गया सिर काटने की तुरंद बाद उनका सिर तीन बार जमीन पर उचला और चमतकारिक रूप से उन तीन बिंदों में से पानी की धारा बहने लगी हुआ है उनकी मृत्यू के बाद संद पाउलुस को भक्त लुसिला के पारिवारिक मकबरे के अंदर ओस्टियन्स वेपर एक रोमन कप्रस्तान में दफनाया गया था यह इस तद्धी के कारण संबव था कि ईसाई होते हुए भी वो एक रोमन नागरिक भी थे लंबे समय से यह माना जा रहा है कि उनका मकबरा आज भी मुख्य वेदी के नीचे स्तिद है लंबे व्यूदे भी वेदी के लंबे से लिए झाल के झाल कोईगा पर्फट तब करण दो पाजना कर दोनलर के उनाता कर दोने खिर दोने हो यह बतार है.